आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम दो टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। पहला टॉपिक ये है कि अगर जून 2022 एग्जाम की जो फर्स्ट अपडेट आपकी आई है उसमें अगर आपके MARKS कम आए हैं तो आप क्या कर सकते हैं, और साथ में बात करेंगे grade card में ये नॉट कंप्लीटेड कब आता है और उसका मतलब क्या होता है। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं और जून 2022 एग्जाम की फर्स्ट अपडेट कल 24 अगस्त 2022 को अपडेट कर दी गई। अभी भी काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर नहीं किया गया, लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी फर्स्ट अपडेट में कुछ सब्जेक्ट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया। आगे आगे आने वाले 2-3 दिनों के अंदर और भी अपडेट्स आएंगी, जिसके बाद आपका रिजल्ट लगातार डिक्लेयर होता रहेगा, अपडेट होता रहेगा और ज़्यादा स्टूडेंट्स का रिजल्ट जो है वो आ जाएगा। लेकिन जो कम स्टूडेंट्स का रिजल्ट आया है फर्स्ट अपडेट में, उनमें भी कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने कमेंट सेक्शन में कहा है कि उनके जो MARKS हैं, जितने उनको लगता है कि उनको आने चाहिए थे उतने नहीं आए हैं। तो सबसे पहले तो आप श्योर हो जाइए कि आपने, आप जानते होंगे, आपने क्वेश्चन पेपर पढ़ा है कि उसका आपको कितने MARKS आपको मिलने चाहिए थे। मान लीजिए कि 50 में से आपने 30 नंबर, 35 नंबर आपके पक्का थे कि मिलने चाहिए और आपको मिले सिर्फ 15 नंबर, तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं? अगर आपको 35 MARKS आपको लगता है कि मिलने चाहिए थे और आपको 32 या 31 MARKS मिले हैं, तब इसमें इतना ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि कुछ फ़ायदा होगा। लेकिन अगर आपको पूरा श्योर है कि आपने अच्छा किया था और आपके 15, 20, 10 नंबर तक कम हो गए हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, आप रीएवोल्यूशन का फॉर्म भर सकते हैं। रीएवोल्यूशन का फॉर्म की अपडेट जो है लिंक कुछ ही दिनों में जारी कर दिया जाएगा। जिस दिन आपका रिजल्ट आता है किसी भी सब्जेक्ट का, उस दिन से 30 दिन के अंदर आपको जो रीएवोल्यूशन का फॉर्म होता है वो भर सकते हैं। और उसके बाद फिर रीएवोल्यूशन के रिजल्ट में आपका जो चेकिंग होती है एक बार फिर से हो जाती है कि आपको कहीं कोई गलत चेकिंग, गलत मार्किंग तो नहीं मिली। ये उन स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छा है जिनको 10 MARKS, 15 MARKS तक कम मिले हैं, उनको उनकी उम्मीदों से 10-15 MARKS तक कम मिले हैं, क्योंकि इसमें 10-15 MARKS बढ़ जाते हैं और आपके अगर 1-2 MARKS का फ़र्क है तो उसमें तो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि 650 रुपीज़ का जो होता है वो रीएवोल्यूशन का एक सब्जेक्ट का फॉर्म होता है। यानी कि अगर आपको रीएवोल्यूशन एक सब्जेक्ट का करवाना है तो आपको 650 रुपीज़ देने पड़ेंगे। 100 रुपीज़ जो होती है वो आपकी, अगर आप आंसर शीट खुद देखना चाहते हैं तो वो 100 रुपीज़ आपको देने पड़ते हैं। तो टोटल मिलाकर 750 हो जाता है अगर आप आंसर शीट भी देखना चाहते हैं। तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आपको पूरा यकीन है कि हाँ मुझे ज़्यादा MARKS मिलने चाहिए थे, तो आप इस तरीके से ये तरीका अपना सकते हैं कि आप रीएवोल्यूशन का फॉर्म भरें और उसके ज़रिए अपने MARKS को इंक्रीज़ कर दें। रीएवोल्यूशन के ज़रिए MARKS इंक्रीज़ होते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके 5 MARKS, 7 MARKS, इवन 10 से 15 MARKS भी इंक्रीज़ हुए हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आप आप अच्छी तरीके से पहले खुद श्योर हो जाइए कि आपको MARKS ज़्यादा मिलने चाहिए थे या फिर नहीं, कितने ज़्यादा मिलने चाहिए थे, उस हिसाब से आप उसको रीएवोल्यूशन को फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आप फेल हुए हैं और आपको ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि आपके MARKS और ज़्यादा इंक्रीज होंगे, तो दिसंबर का जो एग्ज़ाम है उसको आप भर देना, दिसंबर एग्ज़ाम फॉर्म को भर देना और दिसंबर में आप एग्ज़ाम भी दे सकते हैं। दूसरा टॉपिक है grade card में नॉट कंप्लीटेड का क्या मतलब होता है। यहाँ पर जो स्क्रीन है उसी में ही आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पर नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ है, ठीक। तो आपको सब हर सब्जेक्ट के आगे रिमार्क्स जो होते हैं उनमें ये सब चीज़ें लिखी होती है, किसी में कंप्लीटेड लिखा होता है, किसी में नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ होता है। नॉट कंप्लीटेड नाम से ही समझ में आ रहा है कि आपका वो सब्जेक्ट अभी कंप्लीट नहीं होता, अभी कंप्लीट नहीं हुआ। कंप्लीट तब लिखा हुआ आता है जब आपके असाइनमेंट के MARKS भी आ जाएं और थ्योरी एग्जाम के MARKS भी आ जाएं, या प्रैक्टिकल है तो प्रैक्टिकल के MARKS के एग्जाम भी आके नंबर भी आ जाएं grade card के अंदर, और दोनों में आप पास भी हो। जब आप असाइनमेंट के MARKS आपके आ जाते हैं grade card के अंदर और उसमें आप पास हो गए, और थ्योरी एग्जाम के MARKS आ गए उसमें भी आप पास हो गए, तब आपके सब्जेक्ट के आगे कंप्लीटेड लिखा हुआ आ जाता है। इस समय काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे जिनके सिर्फ थ्योरी एग्जाम का MARKS आए हैं, असाइनमेंट के MARKS नहीं आए हैं, इसलिए उनके सब्जेक्ट के आगे नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ। उसका मतलब ये नहीं है कि वो थ्योरी एग्जाम में फेल हो गए हैं, ठीक। थ्योरी एग्जाम में अगर आप फेल हो जाते हैं तब तो नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ आता ही है, लेकिन अगर थ्योरी, थ्योरी एग्जाम में आप पास हो गए हैं और grade card में वो MARKS लग चुके हैं, उसके बाद भी नॉट कंप्लीटेड लिखा हुआ आ रहा है, तो इसका मतलब यह है कि या तो आपके असाइनमेंट के MARKS अभी तक उस सब्जेक्ट के आगे नहीं लगे हैं, या फिर असाइनमेंट के MARKS जो लगे हुए हैं उनमें आप पास नहीं हैं। तो आपका सब्जेक्ट के आगे कंप्लीटेड तभी लिखा आता है जब आपके असाइनमेंट के और थ्योरी एग्जाम प्रैक्टिकल दोनों के MARKS लग चुके हों और दोनों में आप पास भी हो चुके हों। इसमें एक चीज़ और बता दूं कि मैं कि आपको दोनों में सेपरेटली पास होना होता है। थ्योरी एग्जाम में भी आपको सेपरेटली पास होना है और असाइनमेंट के MARKS में भी आपको सेपरेटली पास होना होता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए। इस वीडियो।